कि अग्याइब नुक्सान पर नुक्सान अरे कहां हो तुम लोग साला यह तो नक्षा ही पलड़ गया कहा तो हम मिल बन करके उस जमिन पर सेवन स्टार होटेल डालने की सोच रहे थे और कहा यह सरकारी नोटीस आ गया अगर घाटा ही घाटा है तो सीक यूनिट करके सरकार खुद मिल पर कबजा कर लेगी मैं तो अब भी बोलता हूं वर्करों को बोनस बोनस देके मिल को शुरू कर लो वरना एक साही चोरी और इंपोर्ट लाइसंस के जरीए जो भी कमाते थे हाथ से जाएगा अरे कहे को देदे बोनस चौबिस सो वर्करों को पिछले छे साल से बोनस नहीं दिया है अंदाजा है तुम्हें कितना रुप्या देना पड़ेगा बिहारी अंकल मेरे हिसाब से तो बचने का यही तरीका है जिससे मिल भी बची रहे और गरीब वर्करों क क्या हमने गरीबों का ठेका लिया है अपनी तो भाई जी एकदम साब पॉलिसी है दस हजार गरीबों को मारो और एक अनाथ आश्रम को चंदा दे दो और बन जाओ दानवीर बिल्कुल ठीक हम अमीर इसलिए क्योंकि हमें गरीबों को गरीब बनाय रखने की टेकनिक आती है बिल्कुल सही है मैं तो कहूं के मिल को आग लगा दो ना बोनस देना पड़ेगा ना कमसा लो आगए सिंगाल अंका तराज 11 बजे की मीटिंग आपकी मिस्टर तिक विजए अगर यह सोने जैसी जमीन सरकार के हाथ में चली गई तो आपका सेवन स्टार खोलके करोडों कमा पाने का सपना सपना ही रह जागा मेरे सपने हमेशन सच हुए हैं जालान तुम विकार की फिकर मत करो जड़ा रवी को आ जाने दो कि सारी मुश्किले चुट्कियों में आसान हो जाएंगे मगर जमाई बाबु है कहां वह आए क्यों नहीं इस मीटिंग में वह दिल ली गया है एक मिनिस्टर के बेटे का केस लागने है हाई कोट में है विश्टर रवी में इस से पहले वह कितनी मासूम लग्जी को साथ इस तरह का खिंदाना खेल खेल चुका है क्या वह समस्टर का वेटा इसक बच्चाएगा मिस्टर अज़ाए अज़े आई आगे अगर यह घुट्यार विटे मेरे बेटे ने रेप किया है अगर यह सच है तो मैं इसे जूट साविक कर दोगा ताजुब की बात है जद साब की इंडियन पीनल कोड में अगर खून की दफा 302 है तो बलातकार करने वाले की दफा उसके आसपास 301 या 303 क्यों नहीं क्यों बलातकार करने वाले को दफा 310 दी गई है जो मामूली जेब क इमकानी जैसे जूर्म के काबल है इसका नतीजा यह जद साब कि बलातकार करने वाले को सिर्फ साथ साल की सजा मिलती है मेरा बस चलता ना जद साब तो मैं बलातकार करने वाले को भासी की सजा दिलवाता भासी की सर रवी वर्मा आपके बेटे का केस लड़ रहा है कि उनके खिलाफ लेकिन बड़े दुख की बात है जट साहब कि बलातकार का शिकार होने वाली बाइज़त और बेकसूर लड़कियों को अक्सर कानून से न्याय नहीं मिलता और वह इसलिए मिलाट क्योंकि मिस रागनी जैस अब्जेक्शन मिलाट मिस्टर रवी तो मेरे मुवक्री के दावे को जूटा ठहरा रहे हैं जबकि मैं तीन तीन गवाँ पेश कर चुका हूँ जिनन में इस रागनी को बुरे हाल में मिस्टर बीजे के कमरे से निकलते में देखा हैं लगता है कि मेरे काबिल दोस्तने उन मेरे काबिल दोस्त कर रहे हैं यानि कि होटेल ब्लो मून के रिसेप्शनिस्ट वेटर और गेटन मैं चाहूंगा कि उन तीनों को लाकर कट घरे में खड़ा कर दें क्यूंकि अब तक उन्होंने अदालत को सिर्फ उतना ही बताया है जितना उनसे पूछा गया है उन लोगो या तीन अब बकपस की तुम्हें जबान खीश लूगी तुम्हारी पांच लाग तो नहीं लेती होंगी तो तुमने मिस्टर विजे से डिमांड किये थे यो बास्टर मैं तुम्हें जान से मार डालूगी मुझे कोई ताजुम नहीं होगा मिस रागनी क्योंकि जो लड़ मिस्टर रागनी मुझे बोलने दीजी मिलोड मिस्टर रवी मुकबन को गलत टर्म दे रहे हैं मिलोड यह रही मिस्टर रागनी के गरहकों की लिस्ट जिन्होंने दो धाई हजार रुपे देकर उसकी साथ रात गुजारी है उनमें से कई इस अदालत में भी मौजूद है आपने जूटे गवाँ पैदा किया है आपके तीन गवाँ इसमें कौन सी बड़ी बात है रिश्वत देकर आपने उनको भी अपनी और कर लिया होगा आप उस पे बड़ा संगीन जुर्म लगा रहे हैं पाप्रेक प्रोसुगीर साब क्या पे बात साबित कर सकते हैं आप जानते हैं कि यह साबित नहीं किया जा सकता तो फिर आप चुप-चाप अदालत की कारवाही को चलने दीजिए और जुर्माना ना भरने की सूरत में दो साल की सजा और बढ़ाती जाएगी एक्सूद मी मिस्टर अभी नहीं मैं यह कहना चाहता था कि बलात करका यह मुकदमा अगर मैं वापस ले लूँ तो क्या वादा करते हैं कि रागिनी पर आप ब्लैक मेल और मानाहनी का दावा द आपने तो कमाल कर दिया मिस्टर रवी यह रही आपकी फीज और हाँ वादे के मुताबिक यह 17 एकड़ के फामाउस के कागजात हैं जो आपकी पत्नी के नाम है कि आइदा अपने बेटे से कहिएगा कि रीट वेप नहां करें वरना मैं अगली बार दुग नहीं फीस लूंगा हुआ है खाए है इतना बता सचना पुचरी आगल पुर्माई पर्देशिया इतना बता सचना तीरी कौन हुमें? मेरे रिष्टाओं में तेरी साँ सब की हैं डोरिया मेरी जान है तू ये जान ले तू मेरी जान है तू ये जान ले तू हलो क्या कर रही हो जान तुमसे मतलब कल आने वाले थे और आज आ रहे हो गारी से पोले हो फ्लाइट कैंसली तो टेल मी अगली में कम से कम दो गंटे और हैं मैं मर जाओंगी मरे तुमारे दुश्मन मैं जल्द से जल्द वाँ पाँच रहा हूं लेकिना इस जोश को ठंडा मत पड़ने देना शाट अब अब पूजा बिटिया उनका फोन आया था फ्लाइट कैंसल है कम से कम दो घंटे और लगेंगे अरे तो दो घंटे तो दो घंटे में बीथी जाएंगे ना और फिर पूजा बिटिया भी तो आती होगी तू संसे पिर क्या फाइदा हम मरने की तयारी कर रहे हूं सोच रही पंखे से लटकू एपनी अगली फ्लाइट का क्या हुआ हो जाएगा हो जाएगा जान का जान के लिए इंतजार करने का मजा ही अलग है सबरकर फल मिठा ही मिलेगा देखो दूर बैठे तुम बहुत अची बाते कर लेते हो सामने आओ तो बताओं अगर आ गया तो क्या कर लोगी देपोच के पलंग पटक दूगी फिर फिर तुमारे टाय कीच कर एक तरफ और जूते निकल कर एक तरफ फिर फिर कस के किस लोगी सारी बाते फोन पर करओं क्या ओ हो फोन पर तो सिफ मन्यू पूच रहा हो मेनी महीं शुका ठालंग ये वर्ये सं जांग है को चास्था नहीं बॉत मज़ांता है मुझे शर्षानि में अबट माज़ांता है पहले है हॕम है तो होजाए पावा है बूर देए तेरी मूर की तो अरे रहे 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 नहीं छोड़गा तुके अब भी बनाता हूं तेरा मूर है कर दो है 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 तुम सांस लेती हो तो मेरा दिल धड़कता है जब यह ओट खुलते हैं तो लगता है कि तुमने मुझे चुपके से पुखारा है यह आखें जब जब इन आखों को देखता हूं तो ऐसा लगता है कि रिश्टों के समुंदर में टूपता जा रहा हूं टूपता जा रहा हूं प्रविघ क्रवज पर रहे हूं भी जब आगाए हां पापपा आगय थे अ काफी देर हो गई कॉल हम बलाती हूं रवी अरे पापका फोन है तो ना बात करो हाई डाड वेलकम बेटे फ्लाइट लेट थी क्या हाँ डाड अच्छा एक अर्जेंट मीटिंग आन पड़ी डाड ऐसी भी क्या मुसीबद आ गई तुम क्लब पहुंचो वहीं बैठकर डिस्कस करेंगे ओके डाड वीड़ी डाड कह रहे थे जरूरी मीटिंग है क्लब जान आजा आजा मेरी छोटी गुडिया अगया हाँ विकरिंग लेट आप यहां जा रहे हो आपकी नाना जी ने बुला है वहीं जा रहे हैं पाप मैं भी जाओंगी आपकी एक्साम से बिटा नहीं मैं भी जाओंगी आप डारी के कपड़े खराब कर रहे हैं ताई इधर आज पुटिया ज़रा कम का चले है जब आई राजा यह लो चड़ना अमृत बहुत बुरा जमाना चल रहा है लिए तुछ ना करो मैंने तो तुम्हें भी बैलाया था अब मेरी चोटी गुडिया जूस पिएगी फिर क्या करेंगी क्या था जब नाना के घर में थी तो उन्हें आपने तो नक्षा ही बदल दिया हमारा तो जी करता है जमाई बाबू में पांच्छे क्राइम में कर ही डालूं बचाने के वास्ते आप जो हो ऐसे भी क्या मुसी बता गई डैडी सब तुम खोड़ी देख लो मिल के बारे में नोटिस आया है और यह तो स्रिफ रेप केस था बॉम ब्लास के केस में फैसे कई लोगों को इनके पती ने तो ऐसे जिसे दूद में से मक्की अरे भाई रुपए पैसे भी तो इन ही लोगों से मिलते हैं शरीफों की हैसियत कहां के इनके पती को अफॉर्ड कर सके अरे दिल्ली वाले केस में तो उल्टा लड़की को ही प्रस्टिडूट साबित कर दिया था पिचारी रोती पिड़ती रही इंट्रेस्ट नहीं रह जाएगा कि खुम फिरकर जमीन आप ही कि रह जाएगी तो चाहर दिन चुब बैठेंगे उसके बाद सेवन स्टा होटेल बनाने का परमिशन ले लेंगे लेकिन हां डारे मिल को आग लगाने से पहले इंशॉरंस चेक कर लीजिए अगर आपने पु मार्केट से अच्छा सा कर्जा उठालेंगे वो अलग फैदा होगा है लेकिन एक बात याद रखिएगा मिल पूरी तरह जलकर खाक हो जानी चाहिए पाइब रिगेड मौका एवारदात पे कम से कम तीन चार घंटे के बाद पहुंशनी चाहिए लेकिन इसमें खत्रा है रवी अगर ही आग फैल गई तो बाजुवाली बस्ती के लोग भी इसमें मारे जाएं ये और यहू के साथ गुंतों पिस्ता ही है जालान साहब इसमें हम लोग कर भी क्या सकते हैं एक्स्यूज में नमस्टे संगाल साथ हेलो मिस्टर अभी पापा हम चले हैं है है एपी बड़ इन एडवांस बड़े थैंक यू पापा चले है ओके कुर्णाय श्यून पाइब यह नक्षा बदल कर कहा जा रहा है संगाल साब आज यह नहीं र अठारा जून है अठारा तरीक को क्या होगा आज की दिन मैं बाप बना था आज है है अब बड़े डालिग लव यह यह तुम्हारा बड़े प्रेजंट दिल्ली के पास एक खुबसूरत सा फाम हॉस सत्रा इकर का है फार्म हॉस का मैं क्या करूंगी अरे करना क्या है जान कार्डन में दोड़ोगी तित्नियों के साथ खेलोगी पता है यह सारी की सारी बाते पर अज़ी में अकेले में तुमसे पहले भी कर चुका हूँ मैंने यही कहा था और तुमने एक्जैक्ली यही जवाब दिया था कि मैं फाम हॉस को क्या करूंगी रवी क्या है क्या कि यही कि तुमने कि एक सीधी-साधी लड़की को प्रोसिटींट थाबिद खर दिया कि तुम से किसने का और तुम ने उस आदमे को भी बाइसत बरी करवा दिया जिसमें बॉंब ब्लास्ट में कई जाने ली थी कमने का मैं क्यों से सावने आएगा उसको लड़ना ही पड़ेगा न चाहे पता हो तुम बुरा कर रहे हो पाप कर रहे हो पुर्णिख नहीं होता है जा अपनी हैसित के मुताबिक अपना काम करो इंसलिक यह पुर्णिय है एधर में पर यह वन कि नहीं रवी पाप तो हराल में पाप ही होता है और वो सब देखता है अगर पूने का इनाम वहां से मिलता है तो पाप की सजा भी वहीं से मिलती है अच्छी बात है उपर वाले साहब अगर मैं कोई पाप करूं तो उसकी सजा मुझे देना इस तरो राइट डालें कि नहीं रवी आज के दिन तुम्हें भगवान से यही मांगूंगी कि तुम कोई पाप करो उसकी सजा मुझे ही मिले क्यों मोड का कच्रा कर रही हो कि सजा तो यह कहलाती है कि महबबत करने वाले को महबबत की जगे भाशन दो तुम्हें तो मेरी जानो होना मेरा तेल मेरा जिकार मेरी महबबत तो मेरी मेरी जानो हो तो मेरी जानो है अजय है वाशन बार को मेरी जानो है हेएे हेए हाँ हाँ झाँ कर दो कर दो कर दो चेहरा तेरा चेहरा सपना है मेरा चाहू तुझे कितना न मुझे है पता चेहरा तेरा चेहरा सपना है मेरा चाहू तुझे कितना न मुझे है पता कर दो कर दो कर दो पादो उंडुले मैं कहां को गया यह इश्क में हमको क्या हो गया चाहत कि ये जाने कैसी मन्जिल है हम कहा है ये बजाना मुश्किल है अब हमें इन्ही रहों पे चलना है कुछ भी हो ये रस्ता ना बदलना है तरहाई दो प्रेमी कुई ना दे तरा चेहरा तेरा चेहरा सपना है मेरा चाहों तुझे कितना न मुझे है पता ये जिस्म है खुश्बुओं से बना मैं हूँ तिरे प्यार का आईना तेरी छुन से बजान क्यों चलता है जाने कितनी रंगों में ये खलता है चिंगारी है मेरी जलती सासों की गर्मी है ये मेरी प्यासी आँखों की मैं क्या सास हरा हूँ सावन की तु बटाओ चेहरा तेरा चेहरा सपना है मेरा चाहों तुझे कितना न मुझे है पता चेहरा तेरा चेहरा सपना है मेरा चाहों तुझे कितना न मुझे है पता ना मुझे है पता चाहों तुझे कितना न मुझे है पता चाहों तुझे कितना न मुझे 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 कर रात मेट्रोपोलिस मिल में भैयानक आग लग गई जिससे मिल जलकर पूरी तरह खाथ होगी और हमारे संबाद दाता वहां आप पहुंचे और म्यूनिसिपल कमिशनर सत्य प्रकाश से उन्होंने बात की जिन्होंने कहा कि वो नहीं मानते कि ये कोई हाथसा है पेश है एक रिपोड यकीनना आग जान बूचकर लगाई गई है ये किस बिला पर आप कह सकते हैं सर आठ साल से मिल में घाटा दिखाया जा रहा है चे साल से मजदूरों को पूरी तंख़ा नहीं मिली ना कोई बोनस द साड़े तीन घंटे तक मोकाय वारदात पद नहीं पहुंची है ये इत्तफाक नहीं हो सकता मैं इस मामले की तह तक जाओंगा इसकी पूरी जाच करवाऊंगा और जो भी आदमी जानमाल के नुकसान का जिम्मेदार है उसे कोट में खसीट कर सक्स से सक्स सजा दिलवाई यह तो साला लक्षा ही उलट गया है गईब हैस पानी में और साथ में हमें भी ले गई सारा इस सत्यप्रकाश बढ़ा एक गड़क आदमी है जो कहेंगा वह करके दिखाए तुम लोग बहुत जल्दी परेशान हो जाते हो तेल देखो और तेल की ठार देखो मैं आपका बहुत बड़ा फैन मिस्ट सत्यप्रकार आप कि इतने इमानदार और उस उनों के पके इंसान है यह तो सारा शहर जानता है जबकि आपको तो सारा हिंदुस्तान जानता है मिस्टर अभी वर्मा मतलब की बात कीजिए यह यह आपकी सफ़ा गोई भी बहुत मशूर है चलि मतलब की बात करते हैं मैं में मेट्रोपॉलिस मिल के मालिक की तरफ से हैं जिस मिल को आपने सील कर दिया है मिल तो जला दी गई है और मैंने जमीन पर कबजा ले लिया है उस जमीन पर मेरे क्लाइंट होटेल बनाना चा पर मैं आपको एक इंट तक रखने नहीं दूंगा कि तुम्हारे क्लाइंट ने सिर्फ मिल को आग नहीं लगाई बलकि गरीबों की जोपनियों को फूंक दिया है कितनी कीमती जाने गई है उसमें पता है यहां सुनकर बहुत दुख हुआ है लेकिन मेरे क्लाइंट हर मनने वाले की फैमली को कि पचास हजार रुपे देने के लिए तयार है कि पचास हजार देकर दंगे करवा सकता है पचीस हजार देकर किसी का खून करवा सकता है और अब पचास हजार देकर गरीबों का मूँ बंद करवाना चाहता है लेकिन याद रखो मैं यह होनी नहीं दूंगा यह मूँ अदालत में चिला चिला कर कहेंगे कि उनके घरों को फूक देने वाले उनके अपनों की हत्या करने वाले आपकी मिलके मालिक है आपकी बात बहुत लं अपनी कीमत बोलिए अभी आपने कहा कि मैं बहुत इमांदार हूं और अभी आप मुझे जिश्वत देना चाहते हैं यह मांदारी भी बड़ी अजीब चीज होती है मिस्ट्र सत्य प्रकाष एक आदमी दस हजार को ठोकर मार कर अपनी मांदारी बचा लेता है लेकिन अगर तो आप बताईए आप कितने का प्रशा चाड़ाना चाहेंगे यह सर्ट क्योंकि आप एक वकील है मैं आपको रिश्वत देने के जुर्में जेल नहीं भीजवा सकता इन्हें धक्ये मार कर बाहर निकाल देना मिस्ट्र सत्य प्रकाष चुकि मैं एक वकील हूं राए देने तैरने की हमागात मत कीजे थक जाओगे तूप जाओगे बह जाओगे कि अब नाइस देश्व क्रिश्णगार तेरा अपरल ठीक रहेगी जैसा ठीक समझे भाई साहब तब तक तो हमारा करन भी आ जाएगा चुट्टियों पर अच्छा क्रिश्णगार ये शगुन संबाल लो आज से हमारी बेटी तुमारी हो गए और तुमारा बेटा हमारा अरे विने के से नहीं आया आप तर ये लो विने भी आ गया आओ बेटा विने आओ मैं आपको गिरफतार करने आया हूं सब्सक्राइब विने बड़ों से इस तरह मजाक नहीं करते बेटे काश यह मजाक होता मां लेकिन इन पर किसी पुर्शोत्तम जालान से रिश्वत लेने का इल्जाम है और बदकिस्मती से इन्हें गिरफतार करने की जिम्मेदारी मुझ पर सौपी गई है जबकि आप यह अच्छी तरह से जानते हैं कि मेरे बाउची से इमान्दार इंसान डूणने से भी नहीं मिलेंगे चलिया सर मेरे पास आपकी गिरफतारी का वौरंट है वारंट भाल ard Minute हीह यह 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 से तोम्हेरी पिता समान मैं तुम्हारी मायसी हूँ फिर भी तुम्हारी हाथ चुरती हूँ तुर पाउं परती नेखिये आप मेरा काम और मुष्खिल मत कीज़े माजी चलिए सर पीज अरे एक कैसा फर्जे तुम्हारा जो सही और गलत में फर्ट नहीं देख सकता मत कर ये पाप बेटा मत कर ये पाप अगर इंपे बद्लामी के दाग लगेगा ये दो पल भी नहीं जी पढ़ेंगे बस करो सुशिला मुझसे इमानदारी की कीमत मांगी जा रही क्या मैं इंसे दो मिनिट बात कर सकता हूं आल राइट अब भी कुछ नहीं बिगड़ा है सर आप मिल में लगी हुए आग की जांच रोख दीजे मैं आप फिल अगे सारे इलजाम अटा दूँ है बड़ी हिम्मत है तुझ में लड़के मैंने सुना था जूट के पाऊ नहीं होते हैं उसे सच के सहरे चलना होता है यह सब किताबी बाते हैं सर और जिंदकी कोई किताब नहीं मेरी राय मानिये मैं आपकी बेटे जैसा हूं मेरे बेटे जैसा है तू अरे डूब मरता मैं अगर मेरा बेटा तुमारी जैसे होता तुम्हारा ना कोई धरम ना कोई इमान पैसों की खातिर खुद की आत्मा तक को बेच चुके हो तूम नहीं नहीं मेरा बेटा तुमारी येसा नहीं है नहीं है मेरा बेटा इसा अरे वो वो तो इमान की खातिर खुद को कुर्बान कर सकता है फर्द की खातिर अपनी जान दे सकता है देश के दुश्मनों के लिए आतंक है मेरा बेटा आतंक सब्सक्राइब कर लिया है काप्टेन करने इस कमांड सर आउट और जाज़ आउट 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 सब्सक्राइब कर लिया है कि अजने ने आउट आउट सब्सक्राइब करने के बढ़ा आउट आउट सर आउट साथ जानों ने बच्छों को छपाए रहाएं सार है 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 मेग एक बढ़ो जो जलो अरोग प्रक्रुह, जासी को C मेगकी रादा ए कर र दो जड़ यह जемे को C आपए लिख लग लगिए लादा लादा लेर वड़ साथ लेर बना हुआ। प्रेबुलाँ! बच्चो को ठाइगा तू? बच्चो को ठाइगा? यू पास्डर्ड! देख उनकी आखों में छिपे हुए खौफ को देख यही खौफ में तेरी आखों में देखना चाहता हूँ! प्रेणे, बच्चो को ठाइगा? मान रेहे! मान रेहरे.. पराफटे ऑफडियूह में पर प्राफटेन कैप्तें करण हमें नास है आप जैसे बहुतं अफसर बहुत भीज़ है मैं जरा से लखी हूँ वो निले नैनों वाला तेरा लकी कबुतर वो कि ये इश्क ताप्याला तेरा लकी कबुतर ना ना करके चो बारे से कुछ बोल गई वो इशारे से कुड मोर गई लिशिकारे से दिल लेगई लूट कुवारे से जोरी, जोरी, जुपके, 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 कहसा जातु उटाला हत तेरा लग्की का पुत्तर, आए, है, तेरा लग्की का पुत्तर ओन्नीले मेनों वाला, तेरा लग्की का पुत्तर मेरी खुल गई पटक दिनी अख जी गैली दे विच्चो कौन लंगेया किते ओ होई ना होवे ओ जिदा शक जी गैली दे विच्चो कौन लंगेया ओ दिया दिवा जैसी ने ठक ठक नी गैली दे विच्चो कौन लंगेया कवा दीवानीं बनके कान में कैसे जूमें है, कितना है लग्की जुम का गालक चू मने है सच दिलत पैर गई, पैर गई, दिलत पैर गई आरियो पुड़ी कुआय, लगटेरा हो नीले नैनों वाला तेरा लग्गी कपुतर दिल लेके की सेदा सुन मित्राना दिल फिर मोडीता दिल लेके की सेदा सुन मित्राना दिल फिर मोडीता दिल हुन्दा एस जन कजवर गाँ है नूना पैते तोडीदा हो दिल लेके इसे दा सुन मित राना दिल फिर मोडीदा तेरे फाओं में चन के चम चम चान चर चान दी की होई काली नागी निभी है आशिक तेरी परांदी की तेरी मिशरी के जैसी के जैसी मिशरी के जैसी बोल के हो हम जो लिक लग तेरा लग देर, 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 लग दे जोई जोरी जुपके जुपके कहसा जातू डूटाला है तेरा लग्की का पूतर मीले ने नो आला तेरा लग्की का पूतर तेरा लग्की का पूतर ये इश्क दा प्याला तेरा लग्की का पूतर ओल राइट जूट्स ये मुकदमा आप पर उनसे रिश्वत ना लेने के लिए मगर इनसे रिश्वत लेने के लिए चलाय जा रहा है मिलोड जिन सिंगाल और सक्षेदा की बात कर रहे हैं उनका इस मुकदमे से कोई तालुक नहीं ये मुकदमा मिस्टर पुर्शोतम का है जिन से रिश्वत इन्होंने लिए इसलिए मिलोड मैं आपसे दर्ख्वास करता हूं कि अदालत का और वक्त ना जाया करके आप मिस्टर सर्थर्प्रकाश के एसिस्टन कमिश्णर और दफ्तर के दूसरे लोगों को बलाएं और कट घरे में खड़ा करें क्योंकि उन्होंने अपनी आँखों से मिस्टर सर्थर्प्रकाश को रिश्वत का पैसा कबूल करते हुए देखा इजाज़त है थैंक्यू में लॉर्ड मैं नीचे से शुरू करता हूं सबसे पहले मिस्टर सर्थर्प्रकाश का अपना भरो से मन पियन रामपाल सिंग हाज अमाम सबूतों और गवाहों के बयानात को मद्दे नजर रखते हुए ये अदालत शिरी सत्य प्रकाश को रिश्वत लेने के जुर्म में दो साल कैदे बामशक्कत की सजा का हुक्म देती है अब फिकर मत करना जी मैंने करन को बुला लिया है हम लोग हाइचोट में अपील करेंगे आप बिलकुल चिंता मत करना जी अधि अधिन लोग इंको रोको रोको इने आद आद लिए बाबुजी चल्द कीजिए चलिए जली आपकोड़ा कर दिया उसके लाठी में आवाज नहीं होती वकील, उससे डर। देवता जैसे मेरे पती पर पथर फैंकने वाले हाथ यह इन लोगों की नहीं है यह तो तेरे हाथ है तेरे इसका हिसाब भी तुझे चुकाना पड़ेगा या रख्टा तू चलिया माजी माजी चलिये कोई मेरे करन को मुला लाओ मेरे करन को भूआ कोई करन तेरी बच्चे करन तू आ गया तुन्हें इतनी देर क्यों लगा दी इतनी में तो उस वकील रवी वर्मा ने तेरी पिताजे को बेएमान साबित करके जेल भी बिजवा दिया बिटे जल्दी कर जल्दी जाकर उने छुडाला जा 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 चुडाला कहीं ऐसा नाओगी बह जाओ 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 रवी बाबु वा क्या कांटे से कांटा निकालाया अपने मजा आ गया मगर भाई ये दो साल बाद वह वापस लोटेगा और फिर से हमारी फाइले खुलके बैठ जाएगा तब जो आदमी दो साल की सजा काटके आता ना बहारी बाबु सरकार उसे दोबा बिल्डिंग उठा लो ठीक है सबसे उचेपेंटास में रहा होगा बिलकुल सर नेकी और पूछ पूछ रहाँ डैड आप भी बेफिकरी से अपने होटेल का काम शुरू कर दीजिए मैं चलू ओके बाइज हुआ सिंगाल साहब सिंगाल साहब हमें तो तसली नहीं है साब को अध्णमरां मत्छोडव उसे कुछलना है तो पूरा कुछलो मतलब ना रहेगा बास ना बजेगी बास्री मान लो अगर वोस्तिप्रकाससरा जेल में आत्मा हत्या कर लेतो तो वो कहै को करने लगा आत्मा हत्या समझा करो जेल में जब कोई मर मर जाता मुह खुलता है तो इसे आत्मा हतिया ही कहते है क्यों हाँ और जिस आधमी के आखे बंध हो जाती है रहना वो खुलता है लगा रखा लिज सब्ना डिकांक आप कभी करें आपसर दूर्ड team क sparkling करों कमें बहुत अच्छी ड्यूटी कर रहे हैं बहुत अच्छी ड्यूटी कर रहे हैं और प्रोब्लम फोर पर मीटू मॉन फादर ठीक है आप मेरे साथ आ यह सबस्क्राइब है जड़ाज खूर तर्वाजा कोल। प्लीस। दर्वाजा खलो धुल कोई। यद तर्वाजा कोल। यह कब हुआ सरव 27549 ने आधमहत्याकर लेख्श्थ Сп펙्छरी ख़भर मिलते ही हमने लाशका पंचनामा शुरू कर दिया । से अर्व इंके रिष्थधरनों को भी इंफाम्म कर दिया है पंदी को ते बंगे करन बंगे को पारगी को अपोझी अब बुलिया न खाब जी न 10 वाबू जी तो फॉस्च बोलिया में न गौजी बाबू जी और गालता ओू कि जनता हूं मैं कि मौत का जिम्मेदार कौन है आत्मात्या करने वाला खुद ही अपनी मौत का जिम्मेदार बता है आत्मात्या नहीं है यह कि मेरे बाबु जी जिन्दगी से प्यार करते थे सिंदगी का सामना करने वाले इंसान थे वो वो आत्मातिया नहीं कर सकते है किसने किया यह किसने किया यह किसने किया यह किसने मारा है बाभुजी को बोल से क्यों नहीं किया यह किसने किया यह किसने किया यह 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 क्या कर रहे हैं यह कंट्रोल यूरसल कंट्रोल यूरसल हुआ हुआ हाओ हाँ हुआ हाँ हाँ यह पाप्पा देखो मुरा, ड्रोएंग में थ्री साफ्विने, पेरे जब five stars मलेंगे, तब देखेंगे, ओके, पापा नहीं अभी देखो, हाँ, ये क्या क्या आपने, ने टेबल खराक पड़ दिया, पापा म सौरी, सौरी बोलने से घलती ठीक नहीं हो जाती, क्या क्या है, डिसब्लिन नाम की भी कोई चीज है की नहीं, ओहो, ये लोजवाई राजा, सब कुछ ठीक हो गया, आप ही ने से सर पर चाड़ा के रखा है, हाँ, सर पर चाड़ा कर रखा है, और रखूंगी, अब जाओ ना पाल्टी में, ऐसे बच्ची को डाटे जा रहो, को कोई बात नहीं बचिया, कोई बात नहीं बेठा, ममी आते ही, जल्दी जल्दी पूझा के साथ क्या खेलेगी, विडियो गे, ओके, लेट्स गो, कम आउन, गॉट नाइट, जले गई, बिना चड़ना मिट लिए, पिना चड़ना मिट लिए, रफीवर्मा, इशक इशक प्रिष्के, ओ ते रेइश्के! प्यार हमें प्यार, तुम कितना करती हो? प्यार हमें प्यार, तुम कितना करती हो? यार, तुम कितना करती हो? प्यार हमें प्यार, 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 तुम कितना करती हो? हमें व्यातं कितना करती हो यार मेरे यार हम पे कितना मड़ती हो है आए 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 अभुसन का मस्तान तेरी इस चाल पे मर जान नशा तुझ में साब उतल का तेरी मस्तिका में व्यासा है मेरे पीछे ये सारा जमाना जालना मुझ दे तु ऐसे जाना देख़ देखा तुम यू ना मेह गो और में आजाओ पहले नच्चिकुड़ी ये मेरे नाल, नच्चिकुड़ी ये मेरे नाल त्यारमे त्यार तुम्न कितना करते हो यारे यारम्दी कितना मरते हो हडिकपा समझती हूं मैं बिल जानी तेरी नियत में बहिमाने, बना के जूटे अफसाने, छेड़ना मझ को दीवाने है तेरे तम से ये मेरी कहानी, तेरे सिवा क्या ये जिंदगानी तुझो कहे तो तुझ बे आजाना जान लगा तूमें लच माहिया मेरे नाल, लच सोड़या मेरे नाल प्यार हमें प्यार तुम कितना करते हो यार मेरी यार हमें कितना मरते हो अरे बोले रहा तेरी आख का काजल, दिल है मेरा तेरे इश्क में पागल और उजयादा मैं क्या बोलों रहे प्यार हमें प्यार तुम कितना करते हो यार मेरे यार मेरे इतना मरते हो आइ, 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 प्यार हमने प्यार कूं इतना पर में हो, प्यार मेरे यार हमते इतना मरते हो पर्सुटिया, पर्सुटिया! कॉषा को जलो आच desean लession लुच्टिया उर्षा यह क्यार लुच्टिया अ खश्यक ङोब बगव सान जखब एक इंग है όςँ हाँ कर दो कर दो! कर दो कर दो... हुस कर दो कर दो का इस अ हो आजाओा थाओा। सिंगाल साब उन दोनों को आपरेशन थेटर ले के हैं सर गोलियां चलाने वाले को पहचान लिया गया है उसका नाम करंट सिंग है पिछले दिनों जेल में म्यूंसिबल कमिशनर सत्य प्रकाश ने खुदकुशी कर ली थी यह उनहीं का बेटा है आपिसर पुरे शहर में नाखाबंदी कर दो और वायरलेस पे मैसेज भीज दो कि करंट का जल्द से जल पता लगाया जाए यह सर कमिशनर मेरे बच्चों पर गुलियां चलाने वाला हम जल्द से जल्द उसे गिरफतार कर लेंगे आप बेफिक्र रहें मिस्टर सिंगा आपकी बेटी और दामाड ठीक है ना हम रवी वर्मा को बचाने में काम्याब हो गए लेकिन एक गोली इनके दिमाग के हिस्से को चूकर निकल गई मुझे डर है कि कहीं वो अपनी याददास नखो बेटें कुछ बोलिये कुछ बोलिये मिस्टर रवी बीज मुझे कुछ बात कीजिए लिज ट्राइट श्पीक हाँ कोशिच कीजिए काजल आगी क्या हाँ आगी मुझे रवी हाँ शुक्र कीजिए सिंगाल साहब कि उनका दिमाग बिल्कुल खाली नहीं हुआ अगर उन्हें काजल याद है तो उम्मीद की जा सकती है कि काजल के जरिये उनको सब याद आ जाए बस यूं समझ लीजे कि रवी के बन दिमाग की चाभी सिर्फ एक है और वो है काजल अगर नियां भी आसा में अगरे जल्फ यह तो बड़ी गरी मत्त हुई कि रवी के जगां ने यह मत्समाजना कि मुझे अफसोस नहीं हुआ अफसोस जूरूर वह लेकिन अगर रवी मर जाता तो समझ लों कि हम सब भी उसके साथ मर जाते ना बात तो सौ टका करी है अरे भाई हमारे वो सारे काले धंदे वो स्विस बैंक के अकाउंट वो बेनामी जमीन जायदात का हिसाब किताब सब उसी ने तो सबाल रखा है अगर उसे कुछ हो जाता है तो हम तो बरबाद हो जाते उसे तो अब भी बड़ी सब्सक्राइब बंसल जी कैसे होसला रखो कि दामाद है जो आस्पताल में जिन्दगी और मौत से लड़ रहा है और बेटी जो हमेशा खाली साथ जोड़ गई है नहीं नहीं यह आपकी बेटी नहीं है यह कैसे हो सकता है यह तो मैं कहता हूं यह सवाली नहीं उठता बंसल मैं मानी नहीं सकता कि यह सास सुर अंगन में सुए मैं सूँच्च बादे घर के बाहर कर रख राम वाजुन में कर इशारे कभी कहीं से आहत आए कभी जो कुंदी खड़के दिल धड़के दिल धड़के दिल धड़क धड़के जाली मा मेरी बोई आख बे फड़के सैयोरी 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 मुझा इस कफाए मदक उड़के UC Nej obtainan!? मोरी ये न चुपा क मैरी भेद भट ठाथ तेदेड सैयों आख धूरक अभ्णार्स मुझा जिपण रहोदा आख ऐन! भूश UX obs cuál? हूँख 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 चोरे चोरे घर के अंदर आजाए बीवा सुने कोई ना मेरे दुहुए कहीं न हो जाए रस्वोइ पुईमा, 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 पुईमा.. आने ना गहना हर जाए खस की पकड़े मेरे कलाए आनी मानी मैं हो जाओ मामी मामी मैं हो जाओ जिंगारे से भड़के दिल धड़के, दिल धड़के, दिल रगद़क धरके जाली मा मेरे बोई आख भी फड़के दिल रगद़क धरके, जाली मा मेरे बोई आख भी फड़के से योगी सब्कार्व दो बहरे में चौडा यस्क शर्मत लेके आए उसके अंदर ना जाने वो कॉदस जीज मिलाए पीत है विछु लड़ जाए नस्मेज कोई जहर सपाए पुईमा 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 डूोटे बजर में यग दर अगाये, अंगव अंग में दर्द सताये महा वई म कुविनों, वई म् लात लात भर कर्वट लेके मेले जुनानी तडपे दिल धड़के, दिल धड़के दिल धड़कतेह के जाली मामेर वाँ आख भी पड़के दिल दख़ग-दख धर्की जाल ममल बहत ऐ आखवी फटकी दास्त सुर अंगर मी सोई मैं सो उच़ भादे घर की पाहर कर रखर आख दाख जुन्मी करें शारे कभी तहीं से आट आए कभी जो कुन्डी खडकी दिल दड़के, दिल दड़के मेरी राणी, मेरी चुन्मक चलो मैं मर गई रांकसमा ए इधर दे इती देर में आधी कर दी मुए ने थोड़ी सी तपी है है ना खरे दिखा रही है ला बीड़ी दे जी में सापची कजरी कि तुजो नाचे है ना छमक के तो कसम से जी यूँ करे है कि अब भी के अब भी खेल जाओं चलो हाथ मत लगाईयों काट के फैंक दूंगी प्लाडी फूल अभी टेम है लगन में कर ले कर ले मुझोरी अरव्याहा के बाद सारी की सारी अकड़ धरी रह जाएगी हाँ भले पधारे हुकुम सेवा भाई तेरी छोरी चाहिए बंबई लेखे जाना है मैं तो बोलू जी कोई फिलम बिलम में आक्टिंग करने का तो नहीं है हुकुम तू दाम बोल यल्ले अरे चार पांसो तो रोज ठीक कमा लें छोरी चुप करो जी नसे में कुछ का कुछ बोल दो हो मैं तो बोलू हुँ चार पांसो नहीं हुकुम रोज का चार पांच हजार कमावे महली छोरी और अगर हम लाख रुपया देकर तुमारा नक्षा ही बदल दे तो कितना लाख अच्छा तुम बोलो तुम बोलो दो तीन चार पाट लाट ठीक है का कहो हुकुम यह साथ आशा मज़ा कच्छा कॉली तो आठ नौ मैं तो बोलू हुआ अरे तु बोल दस दस बोल दस ठीक है तो बोलू मले भी साथ ले चला हुकुम जो दस भी सजार ठीक समझा मनने दे देला असी कडी में उबाल हमने चिडिया का नक्षा मांगा था चिडिये के घुसले हुकुम आप तो अरी कजरी भारा सलाम बोल हुकुम ने गुड मॉर्निंग बोलू साब जी कहां करनू है को प्रोग्राम तो भित्तर जा त्याम है अभी हां मैं तो बोलू हुकुम भाव ठीक बोलो जी मतलब अभी तो नत भी नहीं उतरी है मारी छोरी की देखे भाई जी हमें कॉंस लड़की से व्याह करना है आप लोगों का क्या भरोसा हुकुम तहीं दागदार करके लटा दोगे तो ऐसा कुछ नहीं होगा नहीं होगा नहीं होगा न देखे ओधर काम खत्म है और इधर आपकी लड़की वापस मैं तो बोलू जी छोरी आप की गुलाम है ले जाओ दोस्पीस दिन ज्यादा भी रखोगे तो कोई एक्स्ट्रा चारज ने हम भी दिल वाले हैं अबी वर्मा बच गया नवी वर्मा खत्रे से बाहर नवी वर्मा को बचाने में डॉक्टर्स काम्याब अबी वर्मा को बचाने में डॉक्टर्स काम्याब Mr. अबी वर्मा इस प्रूमन्बर 76 थैंक अबी वर्मा इस प्रूमन्बर 76 थैंक अबी वर्मा इस प्रूमन्बर 76 थैंक करन भहिया यूर अंडर आरिस्ट अपने हथियार फैंक दो नहीं जब तक मैं उसे खतम नहीं कर देता तब तक कुछ नहीं जो कहना है जो करना है सब उसके बाद करन भहिया तुम यहां से बचकर नहीं जा सकते प्लीज अपने आपको मेरे हवाले कर दो प्लीज करन पागल है क्या जिया पागल है यह जो मुल्क की सरहदों की हिफाज़त करते न सर यह पागल ही होते हैं इनके लिए जिन्देगी सिर्फ एक मिशन है जो ठान लेते हैं करके ही दम लेते हैं अगर रवी को कुछ हो गया होता तो हम जानते थे कि करन यहां जरूर आएगा इसलिए हमने मिस्टर रवी वर्मा को पहले ही शहर से बाहर महफूस जगे पर शिफ्ट कर दिया है और इस वक्त वह डॉक्टर आनन के सैनीटोरियम में बिल्कुल हिफाज़त से सिंदा शरी यह हैं बता मैं कौन काजल काजल नहीं सुंदर सुंदर जैसे ताज महल सुंदर होता है न वेसे सुंदर मांगडों जैसे डॉक्टर आनन का संटरूरिंप जैसे अए सुरत वाइन शौक चमचान गाट का गेट मुनिसिपाल्टी का गाड़न है ना ऐसा सुन्दल बोलो मैं कौन काजल काजल क्यों बोलता है इस ठीक मैं काला हूं देख सिर्फ काजल ही काला नहीं होता सुन्दर भी काला होता है बोलना में कौन काजल सुन्दर सुन्दीर संदर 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 मैं तुम्रों मैं संदर आज आगए वुकी बच्ची कितनी बार बोला है कि आने से पहले आवास दिया कर बोढ़ना मेरा क्या थो डुमें चार्सो चालीस वापन सब कुछ दिखता है कहीं और कोची चूट जाता तो पेशन को मैं क्या मों दिखाता है सब कुछ पेशन को बताएगा तो मेरे को क्या बताएगा मैं बोलता कुछ है सोचता कुछ और है क्या बोलती तू क्या मैं बोलू सुन सुना आती क्या खंडाला खंडाला क्या आदमी है तेरा नमर वाट कप से खा लिए तुझे कुछ मालूम ही नहीं कोच है मेरे स्टैचू भाई निकाल दीन हवा निचोड दिया निम्बू दूद में डाल दीन हटी कबाब में यह क्या हो रहा है सर पेशंट का बीपी बढ़ गया है बीपी पेशंट का ने बीपी तुम दोनों का बढ़ गया है अब यह पेशंट के अब यह प्रविए निकाल दीजिए उवी करता रहेंगा सुन्दर का जली की बीवी का नाम है जिसे बहुत प्यार करता था आज वह इस दुनिया में नहीं है तो क्या इसको मैं इसकी बीवी दिखाए देता हूं यह तो हमने सोचा ही नहीं सुन्दरे काम कुरो यह कपड़ उतारो साड़ी और ब्लाउस पैन कराओ हो सकता है इसे तुम्हें देखकर इसकी बीवी याद आजाए अगर ऐसा हो गया ना तो सारी प्रॉब्म ही सौल हो जाएगी इसे अगला पिला सब याद आजाएगा इसका धिमाग ठीक हो जाएगा और सोचो मैडिसीन के थ्यास में तुम्हारा नाम अमर हो जाएगा है तुम दोनों फिर शादि कर लग मैं तुम दोनों क Middleco चारे परे बच्चे होंगे ऐसे होंगे तुम्हारा ओपरेशन अगर मेरी चाजी होगे तो जिन्दी की वर कुमारी मरेगी और यू करते रहेगी और दे्स सुख करें करने अबुत कॉरीप करें जरूरे और तुम्हारे कहां मेत दिल से दिल की घरयेंकन याद करते हूं उसे भी कांचान मिलता होगा जरूर आएकई भू आना ही पड़ेगा उसे आपको पल पझता कितव कम शीऊ इस पल्ला चार्वाइन गरनी नाचने वाली इस घर में आएगी एक बार देख तो लोता है कहते हैं बिल्कुल काजल जैसी है खाग जो कहता उसके मूं में खाग ना तो मेरी काजल जैसी आज तक कुई हुई है ना कभी होगी कि अब भीतर चल आ हाँ काहे सिंगाल बाभू हाँ खा गए ना चक्कर अच्छा तो इनकी डूटी पे आए हुँ मैं कहूं साब जी गुड मॉनिंग बोलू हाँ गनी पंटास्टिक से जावट कर रखिया सेट ने मम्मी मम्मी आप आगा है आप कहां टिले गए थे मैं आपको कब से इंतिजार कर रही थी कौन सी रेस पैनी है मम्मी फैंसी शो में गए थी सो स्वीट अच्छा आपने प्रामिस किया ना आके वीडियो गेम ख्यालूंगे अभी नहीं बेटे अभी ममा थकी हुई है अरे पापा का है वो भी तो आपके साथ गए थे वो दिल्ली गए बेटे ममा आ गई है अब पापा भी आ जाएंगे यहां आप जाकर सुझाओं ताहिर पूजा को ले जाकर सुला दो हुआ हुआ है तुझे तो पवित्तर करना पड़ेगा राम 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 देखो ये बच्ची तो मने चोखी दिखे साब जी पर ये बुडिया मने तेड़ अच्छी तरह बोलते हैं हम इने ताई कहते हैं मेरी बेटी थी ना काजल उसको इन्हों नहीं पालपूस कर बढ़ा किया था हमारे लिए तो सागी हुई ना हाँ हाँ साब जी पर हमारे लिए तो सोते ली हुई ना आप समझा देना बेफ़ूर मेरी बेजदी खराबना करे मन प्रोब्लम हो जाएगी जवी वर्मकाई उची निमालूम कहां छुपा रखा है रवी वर्मा को मुझे निमालूम मैं सच बोलता हूँ मुझे निमालूम सच बोलता है सच बोलता है सच तो यह है कि मेरे बाबुजी ने तुझ से रिश्वत ली थी सत्य प्रकाश एक बाइमान आपसपता के अगे गोलतीती अगे मेरी यह मैं सबक्तारटाल मय नहीं किस दुपक्तार न तो यह थीर्मा को रवी वर्मा का रव रवाम मुझे छोड़ दो है भू benefit अज दो कर दो दो, कर दो, कि वो जवा हो, कि दो जो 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 जोग जो जो, कि वोगा हुआ। तार नहत प्रोंडर तार नहतने Bonnie िक भीahltनी object आगे बैठना काजल अब गिरना नहीं संबाल कर बैठना मैं एक मिनिट में आथा हूं काजल पास्टर्ड तूने मेरे पापुची की जान ली और तू सूचता है कि तू बच जागा अलो मेरे दर्ब देख देख मौत कैसी होती है देख देख शाबाज करन शाबाज जिसकी भादूर के किस्से में पढ़ता था अख़वारों में आज एक मुर्दे को मार रहा है ये मुर्दा नहीं है डॉक्टर ये मुर्दा मेरी गुली खाने के बाद होगा अच्छा खासा ये लगता है तुमने इसकी हालत पर गौर नहीं किया कि लिए即prechen कि अजी धिर कि देखों लुआ यहां थाशाना जानता है ना जीना जानता है ना ना जानता है और यह हौण कि क्या उसकी पत्नी का तुम बेवजए मार同 इक को डुम्हेर अनज अषण उप लोगों को मारते फिरोंगे इससे मारों गे मुझे महरोंगे सबकु मार दोगे क्या होगा उससे तुम्हारे बाबुजी पिर से पुर्षी उठेंगे बड़ी शांती मिलेगा उणकी आत्मा को यह जो तुम्हारे सिंहे में बदल की आग है न उसकी तसलिके लिए तुम इसको मानना चाहते हो मारो इसको जान से मार दो इसको वैसे बी एक जिन्दा लाश से जादा कुछ नहीं है कि बड़ी मेनद कर रहा था मैं कि शायद मैं इसको नहीं दे सको पर नहीं जल से जल ठीक कर इसे डॉक्टर दे इसे जिंदिगी जिस दिन तू इसे जिंदिगी देगा मैं इसे मौत दूगा बहुत सर्स बहुत क्या हुआ साड़े पांच मेने का बच्चा है यह टीना कबाल की हसीना इसके साथ मेरे चकर चल रहा था मगर इसका बड़ा कभी न था वरना मेरी शादी से हो जाती मेरे साड़े पांच बच्चे हो जाते हैं क्या हुआ नहीं समझा दूसरा सुन एक लड़का जा रहा था मुझसे भी काला सफेद कपड़े पहन कर एक सदाजी ने देखा उसको बोलो ए तेरे पीछे काला काला डाम लगा हुआ है उसने का सदाजी मजाक मत करो मेरी पेंट पिछे से फटी हुई है क्या हुआ नहीं समझा तूने मुझे बहुत पकाया ना मैं भी तरको पकाऊंगा तीसरा सुन एक लड़का भागता हुआ है अपनी ममी से बोला ममी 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 किचन में ने रामू नौकर है ना लक्षमी नौकरानी से चुम्मा चाटी कर रहा है उसकी मां घुसे में आकर उसको गुला कर डांटी बेवकुफ उल्लू कपठे ऐसे काम करता घर में तो बच्चे ने का ममी ममी एपनेल फूल एपनेल फूल वो रामू ने था डैडी थे किच्छ होता है नगों कि में तुम पिच्चर कहा है तुम तो पिच्चर में कहां देखने देता है मैं तुम हमको च्पृत कर दो फाल कुछ देंगा तो हाड झाल रावी रावी अरे को रोको उसको अरे रावी अर्प्टो को हाड़् वाइज चार्ट पाक्ष्ट हाड़् कर दोज़र है कि बुल्डोजर देख मेरा क्या आल बना दिया पकड़ लिया है किसने पकड़ लिया क्यों पकड़ लिया इतनी जल्दी हमारा साथ छूटने वाला नहीं है दोस्त नहीं जाने दूंगा जकिल जाओ दो जाओ भीश्थ नाव फिल जाओ लाओ और यकंड अधा रबिशक आप्र यार श्यात बोस्त के अब धीनिकात तुनिकटार आफ जाते हैं नूद्ध मेला करे इसे रोजाये करिया यार यह तो द्यूजाए क्वा यह सब क्या इस्टर सिंगार क्या है ढक्या है वो करन का बच्चा हट से आगे बढ़ रहा है हमें डर है कि यहां ना आ जाए लेकिन वो तो यहां आ चुका है कौन करन लेकिन रवी तो ठीक है ना हाँ रवी तो बिल्कुल ठीक है क्या कह रहे हैं करन यहां आ चुका है और रवी फिर भी आप तो अच्छी तरह से जानते है कि शेर कभी मुर्दों का शिकार नहीं करता डॉक्टर आप करन को शेर के रहें नहीं मैं मिस्टर रवी को मुर्दा कह रहा हूं रवी की तो हालत देखी है न आपने उसकी जान को तब तक कोई खतरा नहीं जब तक को अच्छी तरह से ठीक नहीं हो जाता डॉक्टर रवी कि अरे इधर कहां चली आ रही है कि इधर कहां चली आ रही है मतलब भूक लगी है कुछ खाने को लेड़े हैं उधर चल उधर खबरदार जो मेरी रसोई के भीतर पाऊ धर आतो नचनियों का डेरा समझ रखा मेरे घर को उठाया मुह और चली आई भीतर यह ले खाना थूस ल मर्वर का धरम करम सारा मिट्टी में मिला दिया है कि यह का चली गई यह क्या है यह क्या मतबल बढ़िया तो क्या समझे मने हां एसे खाना भेके कुटिया समझे मने कुटिया समझे मने कुटिया वैसे यह बोक्ति नहीं काटि भी हूँ दिखाऊं काट के आगे बढ़ी तो काट के रख दूगी जिन्दा चोड़ूगी तब ना जटितो पूडिया सुस्री तेरि तो इसवाम इसे खारी कचिरेंगी अरे कचिरेंगी काट काट से कीपमे कर देगी इसवाम इसके थेगी महर के रगदुनी आटी, आटी, आटी अरे तिनन आटी पंगल, पंगल रही के साथ या क्या हो रहा हैता ये? क्या हो रहा है ये? बेटी दुखो चुकाँँ सुचा, शायद रवी की जिंदगी बचा सको जिसकी सिंदगी काजल के नाम पर टिकी हुई अब नहीं बचा पाऊंगा उसे अब नहीं बचा पाऊंगा उसे अब नहीं सेजी ऐसा मत कहो मेरी उमर भी लग जाए जमाही राज को सिफ के आ देने बरसक कुछ नहीं होता कितनी उमीद थी कि तुम शेयल बनाकर प्रविक सामें लाइक बना है तो कि लेकिन तुमें अपनी नफरत से हुख करा रहे है मिलता है बढ़िया अज्डी जाओ यासे चोड़ जो हमारी किस वतकुक पर हाँ जाती हूँ जाती हूँ साब्ची जाती हूँ गुड मॉर्निंग आले तेरे लाटों गाते नहीं ही काचली के कहें ना बहुत है धक्टी ध कर रहा है कि इस अभु जाती नौट बहुत है कि तेरे को मैंके अ है mo के अपर पूलिया कंवकर दिमारी ने सबीड पूल स्लीप का चल और क्या हुआ पिछले साथ दिनों से डॉपर दोप्र साथ दिनों से ना ये खुद सोता है ना मुझे सोने देता है अगर नहीं सुया अगर ये नहीं सुया तो मैं हमेशा के लिए तो जाओंगा मेरे लिल्ली शादी से पहले विद्वा हो जाएगी मेरा बच्चा पैदा होने से पहले आनाथ हो जाएगा डॉक्टर साथ इसको नीद का इंजेक्शन लगा दीजिए तुम मुझे लगा दीजिए तुम समझने की कोशिश क्यों नहीं करते इसके दिमाग पर डॉलक्त गॉलक्त पर शक्ता है तुम है खालत और खराब हो सकते हैं मेरी हालत के आप हुआ कोई फिकर नहीं कुछ तो दवा कुछ तो दवा होगी इसके लिए सुंदर इसकी दवा बन रहे और निंटर तुमा बोल, बिंदी बोल, लिपस्टेक बोल, नेल पोलिष बोल, कजल मसोल, कजल मसोल अरे वुमेव विद्या द्रविनम् तुमेव, वुमेव स्थरवम्मम देव देव सारी, हां? सारी, ओ, इट इस आल राइट, भूक लगी है, खाने दू या फिर बोतल ला दू, वही चड़ा ले, पेट भड़ जाएगा, बोल तोड़ दी न, अम्मा, क्या बोली, तोड़ दी बोतल, अब ना पीनने की, उसके बाद क्या बोली, अम्मा, साब जी ने कहा था, जो मा जैसी यो से अम्मा कहें, मैं अम्मा ना हूँ तेरी, ताई हूं, काजल मुझे ताई कहती थी, ले, अरे-अरे-अरे, काजल की जगे यह नहीं, वो है, मेज पे, चल, यहां बट, ची, कैसे खा रही है, ऐसे नहीं, काजल यू खाती थी, उठा चमच, चमच उठा, ऐसे, मेरा आशीरवाद तेरे साथ है, मेरा भगवान नहीं है, तेरे साथ है, याद रग बच्ची, तु एक अच्छे काम के लिए जा रही है, मम्मी, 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 पापा को साथी ले क्या रहा, मैं उनके बिना नहीं रह सकती, तेरे साथ है, मम्मी, तेरे साथ है, दिलगी वाला, ओ, दिलगी वाला ना जाने कब खो गया, तुने ऐसे दिखा के कुछ हो गया, दिलगी वाला ना जाने कब खो गया, तुने ऐसे दिखा के कुछ हो गया, कुछ हो गया, कुछ हो गया, पिखरों ऐसे राज में, इन बहुसे छूट की, हर जैसे फर्ष बे शीशा बिखर तूट की, बिखरों ऐसे आज में, नी नबहुसे छूट की, हर जैसे फर्ष बे शीशा बिखर तूट की, चाबा मेरी क्या कर गई, हाई हया हमें मर गई, अ कुछ हो गया, कुछ हो गया, कुछ हो गया मेरी जा, दिलगी वाला ना जाने कब खो गया, तूनी ऐसे दिखा की पचवा गया, सब्सक्राइब हुआ, संद्रेश शाएब प्लाह! नई पे खुदी है नई आब है, लगों पे लगों सा हसी का हुए है मेरी जान चैसे निखरने लगी तेरी तिरी चुबन से बिखरने लगी कुछ हो गया, कुछ हो गया, कुछ हो गया मेरी जान आहा आहा, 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 आहा5 मिओ कि मीओ के हनख का और लगाव कित बेखर आके हार बड़े दिल शी अपनी मुलापात है मीठी मीठी ये हरा भीगी भीगी रात है हार बड़े दिल शी अपनी मुलापात है ये सिलसिला यो निचले सोजा मेरी सिर्फो तने हपच हो गया, कुछ हो गया, कुछ हो गया मेरी जाँ दिल की वो ना ना जाने कब खो गया तुने ऐसे देखा के कुछ हो गया दिल की वो ला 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 तूनी ऐसी दीकों के लाला लाला तूनी ऐसी तूनी पारा!!! तूनी भी जो! कि यह तो अच्छा हुआ कि हमसे पहले कुट्टिया आ गए नहीं तो हमारी भी हाला यह होती शेड़ा देखें किसी भी बात की चूक नहीं होनी चेह हर काम मुझत्यादी से होना चीह है लीजिए थैंकियो माजी माजी आप तकलीफ मत किया कीजिया मुझे अच्छा नहीं लगता है इसमें तकलीफ कैसी दामाची मुझे तो बुरा लगता है कि रात रात दिन दिन आप घर के बाहर पहरे पर खड़े रहते हैं और जब भी मैं आपसे बिंती करती हूं कि आप घर म में आड़े आते ही तो किस तरह चुपते मैं आपको समझा नहीं सकता जैसे आप ठीक समझें कि आपकी चाहिए सर आपका फोन है रात बहुत हो गई है बेटी पुलीस का पहरा भी सकत है अब और इंतिजार मत कर अब करन नहीं आएगा भाईया और राखी बनवाने ना आए ऐसा तो कभी नहीं हुआ माँ माँ भाया करन मेरे बच्चे और कब तक यूँ भटकता भेरेगा अब घर लौटा बेटे गर लौटा गर लौटा बेटे फर्ज की राह में सिर्फ आगे बढ़ा जाता है मां पीछे लौटा नहीं जाता वाह कि उधर विने फर्ज की बाते करा है और इधर तू फर्ज की दुआई दे रहा है यानि मेरी ममता कहीं कोई मोल नहीं रहा है मुझे जो मेरे बच्चे का दुख खाय जा रहा है उसकी फर्याद में किस से करूं मेरा बाहदुर बच्चा चोरों की तरह यहां से वाद छुपता फिर रहा है तो क्या मेरा कलेजा नहीं कटता नजाने वह पुलीस के हाथ कब आ जाए और उसे भासी नहीं बेटा नहीं त यह मेरी मा बोल रही है कि करन की मा वह सत्य प्रकाश जिसने भलाई अपनी जान दे दी लेकिन पईमानी के आगे खुटने नहीं टेके क्या यह उसी सत्य प्रकाश की धर्म पतनी कह रही किस सत्य की रा बड़ी कठिन है इसलिए सहूलियत के आगे जुग जाओ इंसाफ की जगे रियायत की भीक मांगो क्या यही कह रही है मेरी मा हाँ बेटा हाँ सिंदूर पॉचकर जैसे दैसे सबर किया है मैंने लेकिन अगर मेरी कोख जड़ गई तो मैं जिन्दा नहीं बच्छों की मेरे इस देश की वीद तो यही है कि फर्ज के रहा पर एक बेटे की बली चाड़ा कर माई इसलिए दुखी हो जाती थी कि काश उनके और भी बेटे होते हैं तो वह इंसाफ के खातिर उनको भी कुर्बान करते थी और तू मुझसे कह रही हमा कि मैं अपने देवता जैसे बाबुजी के हत्यारों को माफ कर दू बाप मेरा मरा है मेरा यहां आग लगिये आग बाबुजी उपर से देख रहे है मा देखने के आज उनका बेटा क्या कर सकता है जिस बेटे के सर पर कफन बांद कर उन्होंने सारत पर भेज दिया था कटने के लिए कि आज उनका वही बेटा इंसाफ की जंग में कितनी कुर्बानी दे सकता है वो देख रहे है माँ वो देख रहे हैं मैं अपने आदर्श पिता के मौद पर आसू भागर बैठ जाओं नहीं माँ नहीं तुने किसी कायर को नहीं जनम दिया सच्चाई कि इस जंग में अगर मैं मिट पिजाना मा तो दुख ना करना फक्र करना बस भाईया बस आज के दिन ऐसी अश्यों बाते नहीं बोलते तुझे देने के लिए मेरे पास कुछ नहीं बैए दे सकते हो तो भरोसा दो भाईया कि अपना खयाल रखोगे कि भगवान करें मेरी उम्र भी लग जाए मेरे भाईया को कि तेरे इस कमाने रख जल्दी जल्दी करों तुम्ड़ों से अब रवी को सेक्यूरीटी की जरुवत पड़ेगी सिंगाल साब जो रवी आया था और जो रवी आप लोगों के साथ जा रहा है यह दोनों अलग-अलग इंसान है यह अपनी पुरानी जिंदगी के बारे में सब कुछ बूल चुका है क्या मैं मतलब मतलब यह सिंगाल साब आज एक सीधा साधा साफ सुत्रा कोरे कागस की तरह है जैसे जैसे आप लोग इसे इसकी पुरानी बाते याद दिलाएंगे इसे आइस्ता आइस्ता सब कुछ याद आ जाएगा इसका मतलब जमाई बाबु पहले की तरह रवी वर्मा तो बन बन जाएगा बन जाएगा बन जाएगा अपना ख्याल रखना हां सुन्देर क्या बात है बंगडो प्यार करते हो तो जताना भी चाहिए गले नहीं मिलोगे क्या हुआ पेशंट बन कर आया था दोस्त बन कर जा रहा है अल्दो बेसरा भी अखना प्रभू तेरा धन्यवाद यह सब प्रभू तेरा धन्यवाद यह सब कौन है यह वह अभी तक पकड़ा नहीं किया है रवी जी बेटे हम चलते हैं मुझे इन लोग के साथ जाना है ठीक है मुझा मिठा करते जाएं सेट जी मैं मुझा कर लूं हाँ बेटा ताई रवी कोई खिला दो इसके साथ हम सब का मुझा हो जाए पापा देखो यह मैं हूँ यह मम्मी है और यह पापा है पापा म सोरी तो क्या हुआ बेटे मैं तो रोज गिजाता था नहीं पापा हाँ देखो एसे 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 एए जाएब माम झना पिलागे यह रहे नहीं करेdarा है उढा हो यह मम्मी मैं जासता धा प्लाएब वी फाममी मैं एसे लाएब तो रही नहीं ड्रहेग फैलोग़व mt Vetek Hai Happy family, happy family, happy family, happy family रवी तुम चलो इहासे तुम्हारी जांको ख़त रहे है रवी तुम चलो इहासे तुम्हें मेरी कासम अरे कॉने कासम चलो रवी चलो बांचे करा रवी दुम अर्व्य कॉकुट नहीं ख़ता है रवी तासों कीच बागा एक है चाहर रवी काज़ोर्य अरनी जआठेक करुमा शकनाच मांनी रॹट जापके मांनी करें शीलो करेंश यह तुम। कि यही यही खौफ मैं तेरी आखों में देखना चाहता था वकील हर बैमान और बुरे आदमी के सीने में खौफ भर देना चाहता हूं मैं और यही सजा देना चाहता हूं मैं तुम जैसे लोगों को है कि सजाय मौथ है हैं मा के सुहाग का बदला लेने के लिए मैं बेहन का सुहाग कुर्बान नहीं कर सकता हुआ अरशा! आशे जिन! भाबी जिनर्वाँ! फ्रॉक्त वो मुझे क्यों माने चाहता है तुम यह सब मत सोचो वकील कितने मुकदमें जीतते हैं एक आधा हार भी जाते हैं कई दोस्त बन जाते हैं और कोई दुश्मन भी गाजल जी तुम रभी कुछ संभाल कर ले जाओ देखना ये परिशान ना हुआ काजल है कि यह नहीं हो सके बेना मनने थारी जगे चाहिए को नहीं मनने तो कजरी लेकिन मैं तो चाहती हूं कि तुम मेरी जगे ले लो कि देखो तुम ही मेरे रवी को बचा सकती हो पूजा को मा का प्यार दे सकती हो देखा है मैंने इतना उपकार कर दो बहन मेरे उजड़े घर को बसा दो बंजाओ कजरी से काजल काजलो कुछ कमी है हाँ कि अजड़े बंज़ आजड़े लो विरिली छोडि शारी खदा तेरी छोडि सारी खदाई तेरी होगी होगी मैं सबसे पराई देवाने इस माच पे किसका है पहरा मिलने की घड़ी है पल भी हठरा मित्वा, मित्वा मित्वा, मित्वा, मित्वा मित्वा, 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 मित्वा आया जो मौसम सिंदूरी महिंदी रची हुई चाहत पूरी जिंद मेरी ये रब से ये मैंने कहा मेरी जान है तू ये जान ले तू मरी जान है तू ये जान ले तू मरी जान ले तू मरी जान है तू ये जान ले तू अब तुम बिल्कुल पहले जैसे रवी देख रहे हो वाज एक बात नहीं है पहले तूम इतना मुस्कुराते नहीं देरे धिरे से बिल्कुल पहले जैसा रवी बना रहा है बनाना जरूर बनाना लेकिन ये जो नई बात देख रहे हो इसे मत मिटाना आवड़े चले अच्छा था ये चरनाम रिख हाँ क्या हुआ बिटिया नहीं ताई आप मुझे फिर से कजरी ही कहने लगिए भगवान करें वो जल्द से जल्द बिल्कूल ठीक हो जाएं मैं फिर से अपनी दुनिया में लोट जाओं फिर तो कोई प्रोब्लम ना होनी की ना राम कसम हुआ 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 वेल्कम रभी आगे हमारा बबबर जंगल में फिर से राज करने के लिए अरे हम तो पहों का हाथ डालूंगा अपने जवाई बाबू के गले में अच्छा सुना है के ससुरा करन का बच्चा पकड़ा गया लंबी लंबी गाड़िया यह बंगले यह सानो सौकत यह सब जूटाही की बदौलत तो है ना अरे खुड़ा सांस लेने दू है है रवी यह हमारे होटेल का मॉडल यह उस मिल की जमीन पर बनना है जिसमें तुम्हें आग लगवाई था और यह है अपना सीफिस वाले बिल्डिंग का मॉडल जिसे आपने गरवा दिया था अफसोस वो पुर्शुत तो नहीं रहा जिसका यह सपना था यह टॉप फ्लो का पेंट हाउस मेरा ही है ना यह है यह है यह है नहीं मिन्सबल कमिशनर उस सत्य प्रकाश की जगा और सुनो उस सुसरे ने जेल में आत्मत्या नहीं की थी हमने मारा यह है अकेले बैठी हो अरे यह यहां की वाईयां यह कोई गानवाना गाती है कसम सेरी गाना तो तू गाती है कले जब फाड़के चला जा आज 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 गाले इनके सामने शर्मा मा चल चल उट सवाज सुनो जी सुनो आज इदर पेसल गाना होगा और यह गाएंगी हमारे जवाई बाबु के सान में गाले गाले सर्मा मा चल शुरू हो जा किसी ने सच ही कहा है जो रहा इन बैरन अखियान का होजा करने थे नादानी हमें आग लगाएं दिल में हार फिर परसाएं पानी किष्वन करना किष्वन करना बस तिरे नाम की तुझ पे बलिहारी जाओ कसर नाम की पिया लागे लगन बस तिरे नाम की तुझ पे बलिहारी जाओ कसर नाम की तुझ पे बलिहारी जाओ कसर नाम की मेरा सिंदूर है मेरा श्रिंगार है तु मेरी धडकने तु मेरा प्यार है रब से बस एक साथ मांगो पिया हर चन में तेरा साथ मांगो पिया मेनी हर सांस पे मेनी हर सांस पे लागी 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 सब कहें ये लागी बुरी बला दिल की विशवर इस लागी पर इसका जोर चला मुझ में च्छाई है कैसी ये जीवानगी मैंने पाना तुझे अपना भगवान जी मुझ कस्ता गंद साजन मेरे राम की बिर तेरे मैं नहीं अब किसी काम की तेरी तहले जुपे ओ तेरी तहले जुपे दम ये निकले मेरा तेरी तहले जुपे दम ये निकले मेरा तुझ पे बली हारे जाओ कसर नाम की तुझ पे बली हारे जाओ कसर नाम की पिया लागे लगन पिया लागे लगन बस तेरे नाम की तुझ पे बली हारे जाओ कसर नाम की तुझ पे बली हारे जाओ कसर नाम की कि अज़े जाओ कि है थे बड़ी खजब की अटिंग करती है री तुझ फिल्मों में काम करेगी हां ताप की इवन बनवादूँगा तुझे सुभाज कई है न मेरा लंगोतिया यार है मैं लगवादूगा तुझे हां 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 कलेजा धंडा करे मुझे कुछ हां आदे पिछप मै वाइप्ट ! मुझे आफ्टक मुछू मुझे आफश्कर टू हां हां सुछ прибत प्च स्वाज कसल नाफ भाच्ट प्चट प्ष्ट्थ मुद Chest has Auch मैं हां आफ। तेस बापिर्ध दिया ङुआ या! धरुक शाओब रभी! यहासे! यहासे, बैजा आप कोउए Nordic office इस ह्रावाम शाओए दे मेरी यही flexible तुम यहां से जाओ हम उसका नक्षा बदल देंगे तुम जाओ बेटे जाओ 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 उसने मारा तो मारा सिंगाल साब लेकिन आपने क्यों मारा इसलिए बेवकुफ कि उसे अभी असलियत नहीं बतानी है पहले वो ठीक हो जाए अपना काम पहले जैसा आपने हाथ में आ जाए उसके बाद कहेगा ना तो उस नाशने वाली को उठाकर तेरे बंगले में डाल देंगे जी भरके उसका नाश देखते रहे ना समझा चाल काजल नहीं काजल बस काजल यह तुम्हारा अपमान नहीं मेरा अपमान किया उन लोगों ने यह लोग अच्छे लोग नहीं काजल यह तुम किस मूंसे कह रहे हो तुम भी दोनी में से एक हो हाँ शायद हूँ पता है वो करन मुझ पर क्यों गोली चलाना चाहता सा क्यूंकि तुमने उसके मांदार बाप के दामन पर दाख लगाकर उन्हें जेल भिजवा दिया और शर्म के मारे उन्होंने आत्म हत्या कर ली यही तो मैं बताना चाहता ह और तुमने मुझे कभी रोका नहीं क्यों काजल क्यों हो सकता है मुझे पता ना हो यह सकता है कि मैंने तुम्हें रोका हो और तुमने ना माना हो कि मुझे याद आया कि रोका था तुमने कि तुमने मुझे कहा था कि भगवान मेरे पापकी सजा तुम्हें दे और वही हुआ करन ने गोलिया मुझ पर चलाई और वो सारी कि सारी तुमने अपने उपर झेल लिए भगवान तुने फिर भी मेरी काजल को मुझे वापिस लोटा दिया कि मैं सुपकार का बदला कभी नहीं चुका पाऊंगा लेकिन हाँ मैं प्राइश्चित करूंगा मैं अपनी पापों का प्राइश्चित जरूर करूंगा तुम किसली आये हो तुम यहां माजी मैं अपनी गलती कबूल कर ने आया हूँ माजी मैं बहुत पच्टा रहा हूं कि इस पच्टाने का कोई मतलब नहीं है क्या होगा इससे हैं मेरे पती का स्वर्गवास हो गया मेरा बहादुर फॉजी बेटा हत्यारा बन गया नहीं अब चाहे भगवान भी तुझे माफ कर दे मैं माफ नहीं करूगी मुझे माफ ही नहीं चाहिए माजी मुझे सजा चाहिए और भगवान के हाथों नहीं तेरे हाथों कि मैं मैं तुझे प्रत्यक्ष भगवान मान के पूछता हूं कि तू मुझे बता कि मैं क्या करो मुझे कोई रहा Inhale देखाइा और तूही मुझे बता कि जब एक इनसान एक इनसान को एसास हो कि उसने भूल किये और उस भूल का पच्टावा करना चाहे तो वह क्या करें आखिर कोई तो सजा होगी मेरे जैसे गिरे हुए इनसान के लिए कोई तो होगी हां सजा तो तुझे भी मिली है बिटा मैंने अपने पती को खो दिया है और तुने अपनी पत्नी को मैंने बहुत कोशिश कि अपने करन को रोकने की पर उसके सर पर खुन सवार था गोलिया तो वह तुम पर चला रहा था मरन हो गया तुम्हारी पत्नी का भगवान उसके आत्मा को शांती दे जा बेटा जा मैं कौन होती हूं किसी को सजा देने वादी कौन है वो बोल अपनी ताई समध्य चुपा मेरी बच्ची क्या वो रवी तो नहीं हां हां सच तो यही है कि तेरी काजल गुजर गए तो तो फिर वो वो काजल नहीं कजरी है और हां है तेरी काजल का दूसरा रूप हाँ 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 मैं भगवान से यहीं मांगोंगी कि तुम कोई पाप करो उसकी सजा मुझे ही मिले कि सचाए तो एक नहीं दिन सामने आने ही थे है रवी कि बड़ी तबस्या कि यह कजरी ने तुमके एक नई जिन्दगी देने के लिए कि आज कि जो तुम यह जिन्दा हो होश में हो कि कजरी की वजह से हो माफ करना मेरे दोस्त इस जनम में तो तुमने कोई अच्छा काम किया ही नहीं लेकिन हो सकता है कि पिछली जनम के तुमारे कुछ अच्छे करम या काजल के साथ तुमारा सच्छा फ्रेम जिसकी वजह से आज तुमारे अंदर का शैतान मर गया और इंसान जाग गया अब देखो अपने आपको सिर्फ शिरीर ही नहीं ऐसे लगता है कि अंदर की आत्मा भी धुलकर नहीं हो गई है कि समभलो अपने आपको मुझकलन तो अब आएंगी तुमारे रास्ते में कि सारी जंदगी तुमने जूट का साहरा लिया है सच का सामना करने में थोड़ी तक्लीफ तो होगी ना बट वेल अच्छा नहीं किया कि तुम अच्छे इंसान बन गया हो और लग बट वेस्ट अफ लग कि सारे मुहले की ओड़ों ने चान देखकर खाना खा लिया लेकिन एक तेरा ही करवा चौता नोखा है सवेरे से भूकी बैठी है कुछ खा ले नहीं ताई अभी तो आता ही होंगे ना उन्हें देख लूं फिर खालूंगी अब नसुनती में तेरी पगलूई कुछ खा ले तब ना मिलेगा पेट के बच्चे को कुछ इस बच्चे की इतनी फिकर मत कीजेता है पता नहीं क्या लिख आए इसके भाग्य में कभी तो उनको पता चलेगा कि मैं काजर नहीं कजरी हूं एक नाचने गाने वाली बाजार और तब क्या उस बच्चे को स्विकार करेंगे करना पड़ेगा उसे उसे स्विकार करना पड़ेगा कजरी क्या कुछ नहीं किया तुने उसके लिए अपना सब कुछ तो नौचावर कर दिया उसे बचाने के लिए अब उसके बच्चे की मा बनने वाली है तो इतना बड़ा बलिदान अगर अब भी स्विकार नहीं किया तो मैं तो यही कहूंगी कि बहुत अभागा है वो जवाई राजा तुम कब आए बिट्या ने करवा चौत का व्रत रखा है तुमारे लिए पहला नेवाला अपने हाथ से खिला दो मैं खाना लगवाती हूँ तो यहां दस्तकत कर दीजे यह आपकी जमानत के कागजात है इतने सारे रुपों को इंतजा मानने कहां से किया यह जमानत मा जी ने नहीं दी है फिर इन्होंने दी है मिस्टर रवी वर्मा इतनी बात तेरे समझ में नहीं आती वकील के सत्य प्रकाश के खांदान में कोई रिश्वत महीं लेता यह रिश्वत नहीं है मेरी गलती का छोटा सा जुर्मान है बाकि जो भी और सजा तो मुझे दोगे मैं उसे सर जुका के कबूल कर लूँ है ना टक मत कर वकी तेरे यहाद कंडे में खूब समझता हूं पच्तावा हो रहा है तुझे प्राश्चित करना चाह रहा है तू अरे डर रहा है तू डर रहा है कि मैं तुझे बहुत बुरी मौत मारूँगा अक्रान मिया अरे हां मा सिर्फव चाह सकती है तुझे मुझे नहीं बचा सकती अप्टीक है नंसा से एक रासता है तेरे बचने का मैं सिर्फ एक कर चनना चन्ना चाथा mob suicide रहा है अ अगर मैं मर गया, तो तू जी गया, अगर मैं जी गया, तो तू मर गया यह क्या बेव खुफी है, दुश्मन को छड़वाने का क्या मतलब? दुश्मन वो हमारा नहीं है, हम उसके दुश्मन है क्या? उसने हमारा नुकसान नहीं किया हमने उसका नुकसान किया है क्या वकवास कर रहे हो तुम क्या सोच कर रंगी जमानत कराने कही ते जब कि अब भी हो तुमारी जान लेना चाहता है मैंने काम ही ऐसा किया है दिमाग खराब हो गया है तुम्हारा दिमाग खराब नहीं दिमाग तो सही हो गया है मेरा मैंने तय किया कि जितने भी पाप लोगों ने मुझसे करवाए हैं उसका मुखजा खुद भी भरूंगा और दूसरों से भी भरवाऊंगा और उनमें से एक आप भी है तो त्यार रहेगा तुम सिंगाल से बात कर रहे हो सिंगाल से बात कर रहे हो तुम अपने ससुर से बात कर रहे हो तुम आप मेरे ससुर थे लेकिन आज जब काजल नहीं रही जिसकी वज़े से रिष्टा था तो अब आप मुझे इस रिष्टे की दौाई मत दीजे बहुत सबान चल रही तुमारी दो ठकीकी नाशने वाली ने दिमाग खराब कर दिया है अब आप ताफ यह मत भुटों इस घर में दो इते मेरी भी लगाई हुई है तो निकाल दीजिए अपनी एते तुमारी दो इतो की वजे से मेरे बद्दू फैली हुई है लगे नौश शाउट मिस्टर सिंगर इससे पहले कि मैं कुछ कर बैठूं किराव दावस किराब सवांग रचाकर भले घर की औरत बनना चाहती है आखिर चला दिया चक्कर उस बिचारे रवी पर कम साथ बाजारू आरत हम बाजारू आरते सेट तुम जैसों की घरेलू आरतों से तो बहतरी है ना तुम तो अपनी आरतों से कुछ भी मनमानी करते हो और हमें रुपे भी देते और तलवे भी चाठते हो कम सर्फ अपनी आवकात से बाढ़ में अवकात देखनी है सेट हां देखनी है तो चलो चैलेंज भेंकती हूं मैं तुम अरे हाथ उठाना तो दूर तुम सिर्फ एक बुरा लख निकाल कर दिखाओ मेरे बारे में राम कसम अगर प नहीं लगना चाहता तुम जैसी औरतों के अरे सेट औरतों को पाउं की जूदी समझ ना छोड़ दे जिस दिन सर पर पड़ेगी न तो बेभाव की पड़ेगी बात करता है साला अरे आवकाती क्या ससरी कि कहो तो जान से मरवा दे जाई उसके लिए उसे फिर उसी नाली में जाना होगा बोटी बोटी पिकेगी उसकी किसट किसट कर रिंग रिंग कर सड़ सड़ कर मरना होगा उस पड़ साथ को वो सदा ठीक होगी उसके लिए गर्थिया है बंदू बस तुसका क्या हो मिचे क्या हो को मैं नहीं जाना मैं खिलाओंगा तुझे खेल मैं बोलू कुवाध। इसे एनका मत कहना मैं हूँ हराम की तो मैं हूँ क्योंकि न तन न न पता है न मन मुझसे मैं तो बोलू प्यार करें है तुर वाली अरे हराम की जा वोड़ असलियत बता के तुधंदे वाली नाचने माली है तब देखो कितना प्यार करें है वह तुझे अर्ण कि जाई तो बोलू संता हराम के इस वीज को तो जैसे 25 को सीधी कर चुगा हूं मैं अब तक तांगे तोड़कर डेरे में भी ढाल दूगा ना तो भी घाटे में रहूंगा अरे ना रहे ना चने लायक बीस बच्चे सदिन भूके रहेगी तो खुद ही दिमाग्ट गाने आ जाएगा एक अबस लकाश के पगड़के तो रख वहले इस बलाक न टादो जिसकी वजह से तक रही है हम दोने काटजा यहिं के यह हेशे किए फई जाओंगा टालग कि यह तरी हां मेरे होने वाले बच्चे की माँ मैं तो बोलो नहो नूसे बौलो जी टंटनक टं टंटरंफार लिए क है तुनक razor बारा ये ले नहीं ये ले ले जाओ समालो अपना एक हर अपनी दुनिया अपनी दुनिया अपनी कभी मां चोड़कर जाना मामी नहीं रह सकती नहीं पीटे नहीं नहीं जाओंगी, नहीं जाओंगी, नहीं जाओंगी, नहीं जाओंगी, नहीं जाओंगी, नहीं जाओंगी, बस, रवी, बस, मैंने उसे आगाह किया था, मैंने सिंगाल को आगाह किया था, मैं मुनिसिपल कमिश्णर मिस्टर सत्य प्रकाश का केस फिर से खोलने जा रहा हू कल अदालत में खोल कर रख दूँगा पूरे सबूतों के साथ नाए यह नहीं हो सकता है रवी के पास हमारे खिलाफ जो भी सबूत हैं वो खत्मों में चाहिए सिंगाल साप हमने तो रवी का पूरा ओफीश चान मारा लेकिन हमारे फाइले हमारे काज़ा थ्वाफीश सब गायब है कही हमारा नक्षा नपलट जाए कर आए तो यह थ्वा खना मारा नपलट जो खना फिर हाइले है हराए खर खर आए कि माजी करन भाया ने पुलीस की हिरासत से भाग कर अच्छा नहीं किया खत्रा और बढ़ गया है हाँ कि खत्रा तो बढ़ गया है क्योंकि रवी वर्मा करन के पिता जी का केस फिर से खुलवा रहा है ताकि उन्हें जूटे कलंग से मुक्ति मिल जाए अगर ऐसे बें कहीं करन नहीं नहीं अगर करन का सामना रवी से हो गया तो वो उसे जिन्दा नहीं छोड़ेगा कर्दे ज्वेशों कर्दें ज्वेशों कर्दें ज्रवेशों कर्या है कर्दें तो का वो फिएशों अरुड़ और अरुड인을 होइए झारेने ठाए ठीघिके तेन जूरे suck मैंने कहा था ना वकील मैं तुझे जिन्दा नहीं चोड़ूगा में करन मार डालो मुझे मुझे मार कर तुम अपनी पिता की मौत का बदला तो जरूर ले लोगे लेकिन मेरी वज़े जो दाग उनकी चरित्र पर लगा है वो तो वहीं मिटेगा उसी अदालत में जहां वो ल जो तुमारी पिता की मौत के वी जिम्यदार है और वो लोग इसे अदालत तक पहुंचने नहीं दे रहे है कि चल अदालत तुनिया की कोई भी ताकत तुझे अदालत पहुंचने से नहीं रोख सकती चल टार ऑ़ो यो भालत तुनिया की से टाइर चल सुत आर झालतुन पर बस लांग दुखों में गुजर गई तुम्हारी तुम्हारी तो वैसे ही कश्टों में कट रही है काहे को और दुखों को नियोता देते हो हाँ लाओ, मुझे दे दो, लाओ बात रामायन की करते हो, और इतना भी नहीं जानते हैं कि जब रावन को जलाया जाता है तो उसके साथ साथ कुम करन और मेगनाथ भी चलकर खाख हो जाते हैं पता था मुझे पहले से पता था कि अच्छी तरह से समझाने पर भी नहीं ना समझेंगे आप इसलिए दूसरा बंदोबस भी किया हुआ है हलो लीजे सुनिये अपनी पूजा बीटिया की प्यारी प्यारी आवाज सुनिये सुनो हलो बेटा चोड़ बच्ची को कभी ने बच्ची को कुछ हो गया तो चोड़ो गीरिमें तेरे को पूजा रोते नहीं अब यू समझ लो कि अदालत में जाके आपने खोला नहीं कि आपकी पूजा विटिया अई हाँ आ हाँ हराम जदे तू क्या समझता है कि तु मौत का नंगा नाच नाचेगा तुम्हें डर के अपनी रादे बतलनूंगा यू बास्टर्ड आ हाँ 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 नहीं कि अज़े कुछ समझ में द्यारा में लॉड कि आज कमिशनर सत्थ प्रकाश को चरित्रवान साबित करके मिस्टर रवी वर्मा क्या हासिल करना चाहते हैं जबकि एक दिन खुद इसी अदालत में खड़े होकर इन्होंने कमिशनर सत्थ प्रकाश को रिश्वत खोर साबित किया था और हमने इनकी जोरदार दलिलों पर तालिया बजाई थी काश आपने वो तालिया नहीं बजाई होती काश जिस दिन मैंने पहली बार जूट को जिताय था और सच को हराय था लोगों ने तालियों के बजाए मेरे मूँपद थपड मार दिये होते तो आज यह नौबत नहीं आती और अब तो यह आम बात में लॉड कि जूट बोलने वो उधर जो मेरी माँ बैठी हुई ना जच साब उसने मुझसे कहा था कि उस देवता को पथर मानने वाले हाथ लोगों के नहीं थे मेरे थे और उसने बिल्कुल ठीक कहा था जच साब ठीक उसी तरह हैं जैसे सत्य प्रकाश जी का कतल भासी के फंदे से नहीं हुआ था उस कतल के असली मुझरिम वो थे चिनों ने फंदे बनाने वाले हाथों को खरीट कर उनका खून करने के लिए भेज दिया भाशन बहुत हो गया मिस्टर अबी बर्मा अगर आपके पास कोई नाम है और उसके खलाब कोई सबूत है तो पेश कीजिए वरना खा मखा अदालत के सामने पेश करता हूं पापू यह बंचाला पापू प्लीज बंचाला पापू यह बंचाला पापू यह बंचाला रभी क्या बात है कुछ नहीं सोच्राओं धर्म इंसाफ और सच्चाय की लड़ाई में गुरू ने भी अपने बच्चों को कुर्बान कर दिया था अज उसके अदालत में मेरी कुर्बानी क्या रंगडाती है पापा पापा जोड़ बच्ची को तेरा छोड़ बच्ची को कभी ने चोड़ दे जिगव च्छोड पूज़ पूज अध्य को ड़ा यह बंची को अधालत शर्मसार है क्योंकि इस अधालत ने कमिश्णर सत्य प्रकाश जैसे नेक, सच्चे, इमानदार इंसान के चरित्र पर दाग लगाया हम उनके मरनो प्रांथ उनसे शमा याचना करते हैं और कभूल करते हैं कि कभी-कभी कानून भी अपराधियों की चालाकी में उलजकर गलती कर बैठता है अधालत ये हुक्म जारी करती है कि कमिश्णर सत्य प्रकाश के खून के इल्जाम में तेजेश्वर सिंगाल को फौरण हिरासत में लिया जाएं और इन पर बाकी मामलों के मुकदमें चला जाएं रवी, बूजा पापा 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 ये बुष्टड इंस्पेक्टर पापा पापा आके बिड़ बढ़ना अभाप आके सच्चाव सच्च्च Lewis पापा हज़ा आगे सिर्फ हज़ाब सिर्फ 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 तुम यहां से बचकर नहीं जा सके होश करो मैं कहता हूं अज़ा अज़ा हटजा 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 ने लड़के गोली मार दूगा हटजा इस्पेक्टर बंदूग फ्लाग दे और अपने आपनों से क्या देगे हुज़ा हुज़ा हुज़ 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 मेरा इसाब भी तुछ पर बाकी है वकील हां मुझे आद है लेकिन इसके लिए तुम्हें जेल से चूट के आना पड़ेगा और तू क्या समझता है कानून मुझे छोड़ देगा नहीं हां छोड़ भी सकता है बशर्थे तुम्हे को अच्छा सवाकीन मेले हुआ तू लड़ेगा मेरा केस उद्वा कि अच्छारै से खुड़ कोई लड़ेगा लूट वारेसे जोरी जोरी जुपके जुपके कैसा चात उटाला हाँ अनल नंतर लग्ष्क पुत्र है है नंतर लग्ष्क कुट्र और लग्ष्क कुट्र गेली दे विच्चो कौन लंगेया किते होई ना होवे ओचिता शक जी गेली दे विच्चो कौन लंगेया ओदी अट्टी वच्चे सिने ठक शक नी गेली दे विच्चो कौन लंगेया